So guys welcome back to micro classes. हमारी मेरठ यूनिवर्सिटी और सहारनपुर यूनिवर्सिटी की B.Ed फर्स्ट ईयर की क्लासेज चल रही है। आज का हमारा सब्जेक्ट है पेडागोजी ऑफ मैथमेटिक्स। आज का हमारा टॉपिक रहेगा अभ्यास कार्य, Drill work इसे हम बोलते हैं, ड्रिल मेथड भी बोलते हैं। तो ganit me abhyas karya क्या होता है, अभ्यास कार्य का क्या महत्व होता है, वह सब आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। शॉर्ट क्वेश्चन के रूप में ये क्वेश्चन आपके पेपर में आता है और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आसान सा पॉइंट है अभ्यास कार्य, Drill work या फिर ड्रिल मेथड। देखो क्या होता है, अभ्यास कार्य होता है किसी भी चीज़ की बार बार प्रैक्टिस करना। तो बार बार प्रैक्टिस करने से कोई भी चीज़ आपके व्यवहार में आ जाती है, आप उसे जल्दी नहीं भूलते हैं, एक्सपर्ट बन जाते हैं आप उसके। तो वही अभ्यास कार्य होता है। अभ्यास कार्य का यूज एक शिक्षक गणित के गणित सिखाने के लिए करता है, ग्रामर में भी काफ़ी ज़्यादा यूज करता है एक शिक्षक इसका। अभ्यास कार्य में क्या होता है, Teacher बच्चों को जैसे कोई नियम बता देता है कि ये नियम होता है, ये नियम ऐसे ऐसे काम करता है, और बाद में उसकी प्रैक्टिस कराता है, काफ़ी सारे उदाहरण कराता है, काफ़ी सारी एक्सरसाइज कराता है। वही होता है हमारा अभ्यास। किसी भी चीज़ का, किसी भी नियम या सूत्र को कैसे प्रयोग किया जाना है, उसे बार बार प्रयोग करके देखना, बार बार उसकी प्रैक्टिस करना, अलग अलग क्वेश्चन में उसे लगा के देखना, यही होता है हमारा अभ्यास कार्य। अभ्यास कार्य में कोई क्रिया छात्रों से बार बार कराई जाती है जिससे बच्चे उस क्रिया को अपने व्यवहार में अपना लें, उस उन्हें उसकी प्रैक्टिस हो जाए, वे उसे कभी न भूलें। तो ये हमारा होता है अभ्यास कार्य। अभ्यास कार्य में बच्चे किसी कार्य को बार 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 करते हैं, काफ़ी ज़्यादा बार उसकी प्रैक्टिस करते रहते हैं, जिससे वह उनके व्यवहार में आ जाए। आसान सी बात है, कोई भी एक्सरसाइज आप करते हैं, कुछ उदाहरण देखते हैं, उदाहरणों की प्रैक्टिस करते हैं, तो वही हमारा अभ्यास कार्य होता है। ग्रामर में भी नाउन के नियम बता देता है एक शिक्षक, नाउन के नियम बताने के बाद काफ़ी सारी एक्सरसाइज देता है, दस बारह क्वेश्चन देगा, बच्चे करेंगे, फिर दस बारह क्वेश्चन देगा, फिर बच्चे करेंगे। तो वो क्या है, वो अभ्यास कार्य ही हो रहा है। एक Teacher बच्चों की प्रैक्टिस करा रहा है कि ये जो नियम आपने सीखे हैं इनकी बार बार प्रैक्टिस कीजिए, जिससे कि आप इन्हें अपने व्यवहार में अपना लें और इन्हें कभी ना भूलें। ये हमारा अभ्यास कार्य होता है, इसके बारे में हम पढ़ते हैं। किसी भी प्रकरण को सीखने के लिए बार बार किया जाने वाला प्रयास ही अभ्यास कार्य कहलाता है। अर्थात अभ्यास कार्य वह प्रक्रिया है जिसमें हम किसी कार्य को अधिक से अधिक बार करते हैं, जिससे हमें उस कार्य का ज्ञान हो जाए तथा वह हमारे व्यवहार में आ जाए। योकम व सिम्पसन ने एक परिभाषा दी है, अभ्यास एक गहन कार्य की क्रिया है जो उन्हें अधिक स्थायी बनाने के लिए साहचर्य को और अधिक सुदृढ़ करने अथवा कौशल की संपूर्णता के लिए तथा अपने उद्देश्य के लिए की जाती है। तब अभ्यास कार्य क्या है, क्रिया है। हम क्रिया कर रहे हैं अभ्यास कार्य, हम बार बार कुछ क्यों कर रहे हैं, अधिक स्थायी बनाने के लिए। जो भी चीज़ हमने सीखी है उसे अधिक स्थायी बनाने के लिए, साहचर्य को सुदृढ़ बनाने के लिए। साहचर्य ये हमारा हमने उसमें पढ़ा था साहचर्य के बारे में थॉर्नडाइक के सिद्धांत में, जो हमारा उसमें होता है फिलोसफी का, साइकोलॉजी का पेपर होता है growing up as a learner का, उसमें पढ़ा था। तो अपने साहचर्य को अधिक सुदृढ़ बनाने के लिए और कौशल को संपूर्ण, कौशल को अच्छी तरह से विकसित करने के लिए हम करते हैं, बार बार जो प्रैक्टिस करते हैं वो अभ्यास कार्य होता है।
ganit me abhyas karya अत्यंत आवश्यक होता है। अंक गणित, बीज गणित, ज्यामिति, त्रिकोणमिति आदि की प्रक्रियाओं का स्पष्ट ज्ञान अभ्यास कार्य से ही संभव है। आरंभिक स्तर पर गणित से लेकर उच्च स्तर की गणित सीखने के लिए अभ्यास कार्य का अत्यंत महत्वपूर्ण अत्यंत महत्व है अभ्यास कार्य का। जोड़, घटा, गुणा तथा भाग की सही क्रियाओं को सही सही ढंग से करने की क्षमता बालक में तभी पैदा हो सकती है जब उनको इन क्रियाओं का व्यवस्थित ढंग से अभ्यास कराया जाए। जब तक अभ्यास कार्य नियमित व व्यवस्थित ढंग से नहीं किया जाता, तब तक उसके द्वारा विद्यार्थियों में आवश्यक अक्षमता का विकास नहीं होता तथा विद्यार्थी उन क्रियाओं का मानसिक स्तर एवं मौखिक स्तर पर उपयोग नहीं कर सकते। तो अगर हम बच्चों को प्रैक्टिस नहीं कराएंगे किसी भी चीज़ की, बच्चे उसे भूल जाएंगे और उसे पूरी तरह से प्रयोग नहीं कर पाएंगे, उसका पूरा लाभ बच्चों को नहीं मिलेगा। अभ्यास कार्य के क्या लाभ होते हैं, बच्चों को बार बार किसी भी चीज़ की प्रैक्टिस कराने के क्या लाभ होते हैं, ये कुछ हम यहाँ पर लिख देते हैं। अभ्यास द्वारा छात्र गणितीय संक्रियाओं में कुशलता पाते हैं, एक्सपर्ट बन जाते हैं संक्रियाओं गुणा भाग जोड़ घटा करने में। गणितीय क्रियाएं छात्रों के व्यवहार में आ जाती है, छात्रों का मानसिक विकास होता है, छात्रों को प्रैक्टिस बार बार किसी कार्य को करने की आदत पड़ जाती है, तो वह कोई भी कार्य सीखते हैं उसे बार बार करने की कोशिश करते हैं, इससे सीखा हुआ ज्ञान स्थायी हो जाता है। अभ्यास से छात्रों की गणित में शुद्धता आती है और शीघ्रता आती है। अभ्यास करने से बच्चे गलतियां कम करते हैं और क्वेश्चन का आंसर भी जल्दी करते हैं, तो शुद्धता व शीघ्रता आती है अभ्यास से। अभ्यास से छात्रों का आत्मविश्वास बढ़ता है, छात्र गणितीय भाषा में सोचने में समझने लगते हैं। अभ्यास कार्य गणित शिक्षण के उद्देश्यों की प्राप्ति में सहायता करता है। अभ्यास कार्य के द्वारा छात्र विभिन्न नियमों व सिद्धांतों को नहीं रटते हैं, बल्कि वे अभ्यास के द्वारा उन्हें अपने व्यवहार में अपना लेते हैं। तो ये हमारे अभ्यास कार्य के लाभ होते हैं। I hope drill method, drill vidhi, ये जो हमारा Drill work होता है, इसके बारे में अब आप समझ पाए होंगे। वीडियो अच्छी लगी हो आप इसे अपने B.Ed ग्रुप में दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। B.Ed की सभी सब्जेक्ट की डेली रेगुलर क्लासेस लेने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Till then bye bye, take care.